नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों फ़र्स्ट ग्रेड में फ़र्स्ट पेपर की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपने एक सौ अड़सठ मॉडल पेपर हैं वो दोस्तों कंप्लीट हो चुके हैं। आज अपना 169 नंबर का मॉडल पेपर है। तो दोस्तों अगर आपने अभी भी Aaradhya RAS Academy के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना दोस्तों ना भूलें। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न, पहला प्रश्न है, नीचे दिए गए मूल अधिकारों में से किस अधिकार को डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा व हृदय कहा है? तो दोस्तों कौन से अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा व हृदय कहा है? तो किसे कहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अनुच्छेद 32, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को कहा है। ठीक है, संविधान की आत्मा व हृदय, सी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कठोर संविधान वह है जो, एक कठोर संविधान वह है जो विधि निर्माण की सामान्य प्रक्रिया से संशोधित नहीं हो सकता। विधि निर्माण की सामान्य प्रक्रिया है उससे दोस्तों संशोधित नहीं हो सकता, वो होता है एक कठोर संविधान। ठीक है, तो डी नंबर का ऑप्शन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन से नागरिकों के मौलिक कर्तव्य हैं? तो भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से कौन से नागरिकों के मौलिक कर्तव्य हैं वो अपने को इसमें बताना है। तो देखो दोस्तों, राष्ट्र ध्वज व राष्ट्रगान का सम्मान करना बिल्कुल सही है दोस्तों। आह्वान करते समय राष्ट्र को सेवा अर्पित करना ये भी बिल्कुल सही है। ठीक है, तीसरा देखो, सामाजिक सुधार का प्रयास करना, ये दोस्तों नागरिकों के मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत नहीं आता। ठीक है, सामाजिक सुधार का प्रयास ये इसके अंतर्गत नहीं आता। और देखो चौथा, इसमें अपनी साझा संस्कृति की समृद्ध धरोहर को महत्व प्रदान करना व उसका संरक्षण करना। ठीक है, तो दोस्तों इसमें पहला सही है, दूसरा सही है और चौथा सही है, तीसरा इसमें गलत हो जाएगा। ठीक है, कूट भाषा में अपन इसका उत्तर देखते हैं तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों एक, दो और चार, यानी कि सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चार नंबर प्रश्न है, भारत का राष्ट्रपति अपनी निषेधाधिकार शक्ति का प्रयोग कर सकता है। भारत का राष्ट्रपति अपनी निषेधाधिकार शक्ति का प्रयोग कर सकता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो सकता है किसके लिए, किसके लिए प्रयोग कर सकता है? तो इसका बिल्कुल राइट आंसर ये हो जाएगा, केवल साधारण विधेयक के लिए ये निषेधाधिकार शक्ति का प्रयोग कर सकता है। ठीक है, तो इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँच नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस मुकदमे में सर्वोच्च न्यायालय ने संसद को मूल अधिकारों में संशोधन करने से रोक दिया था? निम्न में से किस मुकदमे में सर्वोच्च न्यायालय ने संसद को मूल अधिकारों में संशोधन करने से रोक दिया था? राइट आंसर हो जाएगा इसका, वो है गोकुलनाथ बनाम पंजाब राज्य। ठीक है, ये विवाद था, तो इसमें दोस्तों मूल अधिकारों में संशोधन करने से रोक लगा दी थी, तो डी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है सिक्स नंबर प्रश्न है, भारत में आरटीई एक्ट 2009 की आवश्यकता क्यों पड़ी? तो क्यों पड़ी आवश्यकता इसकी आरटीई एक्ट 2009 की? तो दोस्तों इसकी आवश्यकता है वो अनुच्छेद 21 क को लागू करने के लिए इसकी आवश्यकता पड़ी थी। ये प्रश्न पहले भी आ चुका है। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सात नंबर प्रश्न है, पब्लिक स्कूलों की आलोचना में पब्लिक स्कूल आधुनिक लोकतंत्र के सिद्धांतों के प्रतिकूल है और उन्होंने देश के शैक्षिक प्रगति के प्रगति में कोई योगदान नहीं दिया है। यह कथन किसका है? दोबारा देखो जल्दी। पब्लिक स्कूलों की आलोचना में पब्लिक स्कूल आधुनिक लोकतंत्र के सिद्धांतों के प्रतिकूल है और उन्होंने देश की शैक्षिक प्रगति में कोई योगदान नहीं दिया है। यह कथन है वो किसका है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, यह कथन है माध्यमिक शिक्षा आयोग का। ठीक है, सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आठ नंबर प्रश्न है, सैनिक स्कूलों से संबंधित असत्य कथन की पहचान कीजिए। तो दोस्तों सैनिक स्कूलों से संबंधित असत्य कथन की अपने को पहचान करना है कि इस, इसका क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। ठीक है, तो देखो यहाँ पे मैं आपको इसका डायरेक्ट उत्तर बता रहा हूँ, असत्य कथन कौन सा हो जाएगा। तो देखो सेना के अधिकारी वर्ग में क्षेत्रीय आर्थिक व सामाजिक भेदभाव की अनदेखी करना, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये असत्य कथन है। इसमें सत्य कथन देखो, इनका उद्देश्य आम नागरिकों के लिए पब्लिक स्कूल की सुविधा प्रदान करना, बिल्कुल सही है। एनडीए के लिए अच्छे कैडेट तैयार करना, ये भी बिल्कुल सही है। चौथा है इसमें ये विद्यालय छः से बारहवीं तक अंग्रेजी माध्यम के लिए है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका बी नंबर का जो ऑप्शन है वो सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ज्ञानवाणी से संबंधित तथ्यों पर विचार कीजिए। ज्ञानवाणी से संबंधित तथ्यों पर अपने को क्या करना है, विचार करना है कि कौन सा कथन इसमें सत्य है। ठीक है, तो देखो यह एक शैक्षिक व सामाजिक टीवी चैनल है। ठीक है, दूसरा है इसके कार्यक्रम हिंदी व अंग्रेजी भाषाओं में प्रसारित होते हैं। तीसरा है इसके द्वारा अनौपचारिक, व्यावसायिक, कृषि संबंधित आदि की शिक्षा से संबंधित कार्यक्रमों का प्रसारण किया जाता है। तो दोस्तों इनमें से कौन सा सही है? तो इनमें से सिर्फ और सिर्फ तीसरा सही है। ठीक है, ये जो है हिंदी, इंग्लिश और क्षेत्रीय भाषा में भी प्रसारित होते हैं। तो ये बाकी दो हैं, ये शुरू के एक और दो ये गलत हैं। तीसरा नंबर का इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका कूट भाषा में इसका सही उत्तर है डी नंबर का ऑप्शन केवल तीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस नंबर प्रश्न है, एडुसेट के राष्ट्रीय क्षेत्र के अंतर्गत राजस्थान में कुल पाँच केंद्र हैं, इनमें से कौन सा केंद्र राष्ट्रीय क्षेत्र के अंतर्गत शामिल नहीं होता है? एडुसेट के राष्ट्रीय क्षेत्र के अंतर्गत राजस्थान में कुल पाँच केंद्र है, इनमें से कौन सा केंद्र राष्ट्रीय क्षेत्र के अंतर्गत शामिल नहीं होता? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सा आएगा इसमें, कौन सा शामिल नहीं होता? तो माध्यमिक शिक्षा निर्देशालय बीकानेर, ये इसमें शामिल नहीं होता। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा इसका। ग्यारह नंबर प्रश्न है, N E G P, N E G P है तो ये क्या है? तो दोस्तों ये है ग्रामीण क्षेत्रों, ग्रामीण क्षेत्रों में सी एस सी खोलने की एक योजना है, ठीक है। एन ई जी पी क्या है? ग्रामीण क्षेत्रों में सी एस सी खोलने की एक योजना है। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर ई आई का पूरा नाम है, तो दोस्तों आर ई आई का पूरा नाम क्या है? तो वो है राजस्थान एजुकेशन इंस्टीट्यूट, ठीक है। ये है दोस्तों आर ई आई का पूरा नाम। नेक्स्ट तेरह नंबर प्रश्न है, राजस्थान में विद्यार्थी सेवा केंद्र से आशय है, तो क्या आशय है राजस्थान में विद्यार्थी सेवा केंद्र से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें कौन सा, तो विद्यार्थियों को बोर्ड कक्षाओं की अंक तालिका एवं प्रमाण पत्र की प्रतिलिपि प्राप्त करने का केंद्र है, ठीक है, उससे आशय है दोस्तों ये राजस्थान में विद्यार्थी सेवा केंद्र, ठीक है। बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदह नंबर प्रश्न है, डाइट के संगठन पर सर्वोच्च पदाधिकारी कौन होता है? तो दोस्तों डाइट के संगठन पर सर्वोच्च पदाधिकारी है वो कौन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर है वो है दोस्तों प्राचार्य, ठीक है। बी नंबर का जो ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है पंद्रह नंबर प्रश्न है, राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना किसकी सिफारिश पर की गई थी? तो दोस्तों राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान की जो स्थापना है वो किसके सिफारिश पर की गई थी? तो वो की गई थी दोस्तों किसकी सिफारिश पर? तो आर सी मेहरोत्रा की अभिशंसा पर दोस्तों इसकी स्थापना की गई थी। सी नंबर की ऑप्शन इस, सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है सोलह नंबर प्रश्न है, इसमें देखो फर्स्ट है, फर्स्ट है इसमें देखो विद्यालय योजना प्रतिवर्ष कित, किस तिथि तक जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय को प्रेषित की जाती है? विद्यालय योजना प्रतिवर्ष किस तिथि तक जिला शिक्षा अधिकारी कार्यालय को प्रेषित की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें पंद्रह मई को, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है इसमें सोलह नंबर में सेकंड है, समग्र शिक्षा अभियान यानी कि समसा, समग्र शिक्षा अभियान का वर्तमान में मोटो क्या रखा गया है? तो क्या मोटो रखा गया है? तो वो रखा गया है दोस्तों इसमें कौन सा, तो सबको शिक्षा अच्छी शिक्षा, ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। सत्रह नंबर प्रश्न है, समग्र शिक्षा अभियान की अवधि है, तो दोस्तों इसकी अवधि है वो कितनी है? तो एक अप्रैल 2018 से 30 मार्च 2020 तक इसकी अवधि है समग्र शिक्षा अभियान की। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अठारह नंबर प्रश्न है, सीरट R S C E R T, CERT या R S C E R T को कौन से विभाग द्वारा प्रतिवर्ष 12 जनवरी को कैरियर डे मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है वो है दोस्तों इसमें मनोवैज्ञानिक आधार एवं व्यावसायिक शिक्षा विभाग। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न है, एसएमसी की कार्यकारिणी की बैठक प्रत्येक माह की अमावस्या को होती है। अगर अमावस्या के दिन सरकारी अवकाश हो तो अगली बैठक आहूत की जाएगी। तो ये अगली बैठक है ये कब आहूत आहूत की जाएगी? तो ये दोस्तों अमावस्या अमावस्या के बाद आने वाले कार्य दिवस में ये बैठक है वो आहूत की जाएगी। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। बीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो कौन सा कथन सही नहीं है वो अपने को इसमें बताना है, ठीक है। तो दोस्तों देखो डी सी एफ है ये, ठीक है, D C F. D C F है डाइस का एक प्रपत्र है जिसमें विद्यालय संबंधी सूचनाएं भरी जाती है, ठीक है, बिल्कुल सही है। डाइस एक सैंपलिंग राज्य, दोबारा देखो, डाइस की सैंपलिंग सिर्फ राज्य स्तर पर की जाती है, ये इसमें गलत हो जाएगा दोस्तों। डाइस की फीडिंग कंप्यूटर द्वारा ब्लॉक स्तर पर की जाती है। डाइस को नहीं भरने पर जिला कलेक्टर को शिकायत की जा सकती है, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन है वो गलत है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है इक्कीस नंबर प्रश्न है, अशोक के अभिलेखों से निम्नलिखित में से किस बात का ज्ञान नहीं होता? तो किस बात का है वो ज्ञान नहीं होता, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें उसने सरकारी उच्च पदों पर बौद्ध धर्म के अनुयायियों को नियुक्त किया, ठीक है, ये दोस्तों इसका ज्ञान नहीं होता अब अशोक के अभिलेखों में, ठीक है। तो अपना ए नंबर का ही ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और देखो इसमें जो सही कथन है वो भी देख लेते हैं। उसने भिक्षुओं व भिक्षुणियों को यह चेतावनी दी कि बौद्ध धर्म में संघ भेद करने पर उन्हें दंडित किया जाएगा, ठीक है, बिल्कुल सही है। और देखो इसमें उसने स्पष्ट रूप में बुद्ध धम्म एवं संघ में आस्था व्यक्त की थी, बिल्कुल सही है। उसने पवित्र बौद्ध स्थानों की तीर्थ यात्रा की थी, बिल्कुल सही है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है एक नंबर का ऑप्शन, क्योंकि उसमें गलत दे रखा है।
बाईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित चीनी यात्रियों के भारत आने का क्रमबद्ध कालक्रम क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों इनको क्रमबद्ध जताना है कि सबसे पहले कौन आया था, उसके बाद में कौन आया था, ये अपने को इसमें बताना है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें देखो सबसे पहले आया था इति सिंह, ठीक है, फिर हिंसान, फिर फायांग और फिर चाउजुकुआ, ठीक है। तो आपको याद रखना है इति सिंह, हिंसान, फायान और चाउजुकुआ। सी नंबर का ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेईस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किस अभिलेख में वासुदेव कृष्ण की मूर्ति का उल्लेख है? निम्नलिखित में से किस अभिलेख में वासुदेव कृष्ण की मूर्ति का उल्लेख है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें भीतरी स्तंभ लेख में। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न है, अग्निकुंड से उत्पन्न चार राजपूत जातियां थी। तो दोस्तों अग्निकुंड से उत्पन्न जो चार राजपूत जाति थी वो कौन कौन सी थी? तो वो थी दोस्तों परमार, प्रतिहार, चौहान तथा चालुक्य। सी नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न है, नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए चुनिए कि खजुराहो में किस संप्रदाय के मंदिर नहीं है। तो दोस्तों खजुराहो में किस संप्रदाय का मंदिर नहीं है वो अपने को इसमें चयन करना है, ठीक है। तो देखो शैव है, वैष्णव है, जैन है, शाक है, बौद्ध। बौद्ध नहीं है दोस्तों, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सी नंबर का ऑप्शन, केवल पांच। ये बौद्ध वाला नहीं है, बाकी इसमें चारों है, ठीक है। सी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है छब्बीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस संत ने कीर्तन को लोकप्रिय बनाया? तो किस संत ने कीर्तन को लोकप्रिय बनाया? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है चैतन्य महाप्रभु ने, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा इसका। सत्ताईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या-क्या मुगल चित्रकला की विषय वस्तु थी? निम्नलिखित में से क्या-क्या मुगल चित्रकला की विषय वस्तु थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो क्या-क्या है, देखो इसमें दरबारी दृश्य, युद्ध का दृश्य, पशु पक्षियों के चित्र, आवर्ती के चित्र, शिकार के चित्र। तो दोस्तों ये पांच अपने को दे रखे हैं, इनमें से बताना है कि मुगल चित्रकला की विषय वस्तु क्या थी। तो इसका जो बिल्कुल सही उत्तर है वो है दोस्तों इसमें पशु पक्षियों के चित्र, आवर्ती के चित्र और शिकार के चित्र, ठीक है। तीन चार पाँच ये तीनों इसमें सही है, बाकी दोस्तों इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। तो इसका कूट भाषा में सही उत्तर क्या होगा? तो दोस्तों इसमें कूट भाषा में इसका सही उत्तर है, देखो इसमें गलत दे रखा है, तो मैं इसको बना देता हूँ तीन चार पाँच, तीन चार और पाँच, ये विकल्प है, ये सही है, बाकी दो इसमें गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, इसमें देखो सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का मिलान करना है अपने को, ठीक है। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड का मिलान करना है, तो चलो मैं आपको मिलान करके इसमें बता देता हूँ। एक तरफ सूची फर्स्ट में है अनुवादकर्ता और सूची सेकंड में है अनुवादित पुस्तक, ठीक है। तो दोस्तों देखो यहाँ पे हाजी इब्राहिम लिखा हुआ है, तो दोस्तों इसने कौन सी पुस्तक का अनुवाद किया था, तो इन्होंने किया था दोस्तों रामायण का, ठीक है। किसका, सॉरी रामायण का नहीं, हाजी इब्राहिम, हाजी इब्राहिम ने दोस्तों अथर्ववेद का किया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको चौथा नंबर का ऑप्शन दिख रहा होगा अथर्ववेद, ठीक है। दूसरा देखो सर हिंदी, तो सर हिंदी का किसने किया था, सॉरी सर हिंदी भी इसी में आ गई, ठीक है। और फैजी ने, तो दोस्तों फैजी ने किया था लीलावती का, फैजी ने लीलावती का किया था। और, और देखो टोडरमल, ठीक है, टोडरमल ने कौन सी का किया था, तो टोडरमल ने भगवत पुराण का किया था और बदायूनी ने रामायण का किया था, ठीक है। तो ये आप इस प्रश्न को छोड़ दें, ठीक है। वैसे मैं आप, आपको इसमें बता देता हूँ वो डायरेक्ट ही, हाजी इब्राहिम और सर हिंदी ये अनुवाद करता थे कौन सी पुस्तक के, तो ये अथर्ववेद के थे। फैजी है ये किसके अनुवाद, अनुवाद करता थे, तो ये थे दोस्तों लीलावती के। और टोडरमल थे ये थे दोस्तों भगवत पुराण के, और बदायूनी थे ये रामायण के अनुवादकर्ता थे, ठीक है। नेक्स्ट है उनतीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखो मराठा साम्राज्य से, मराठा साम्राज्य से संबंधित निम्न घटनाओं को क्रम से व्यवस्थित कीजिए, ठीक है। तो मराठा साम्राज्य से संबंधित निम्न घटनाओं को अपने को क्रम से व्यवस्थित करना है। मराठा, मराठा साम्राज्य से संबंधित निम्न घटनाओं को क्रम से व्यवस्थित करना है, ठीक है। अफजल खां की हत्या दे रखी है, पुरंदर की संधि दे रखी है, पहली बार सूरत की लूट, चौथा है इसमें तोरण विजय। तो दोस्तों सबसे पहले घटनाक्रम इनमें से कौन सा हुआ था, तो सबसे पहले घटना हुई थी दोस्तों इसमें तोरण विजय, ठीक है। फिर उसके बाद में हुई थी दोस्तों अफजल खां की हत्या, यह आएगा एक नंबर पे, ठीक है, सॉरी अफजल खां की हत्या है दूसरे नंबर पे। फिर आएगा इसमें पहली बार सूरत की लूट, यह आएगा तीसरे नंबर पे, और चौथे नंबर पे आएगा पुरंदर की संधि, ठीक है। तो इसका चार एक दो तीन इसका क्रम होगा, तो सी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है तीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्व की सबसे कमजोर कड़ी क्या थी? तो सबसे कमजोर कड़ी वो क्या थी? तो वो थी दोस्तों इसमें कौन सी? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बहादुर शाह द्वितीय, ठीक है। तो डी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है इकतीस नंबर प्रश्न है, कलकत्ता में मेडिकल कॉलेज की स्थापना निम्न में से किसने की? तो वो की थी दोस्तों किसने? तो वो की थी लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने, ठीक है। बी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। बत्तीस नंबर प्रश्न है, आर्य आर्य समाज के संबंध में कौन सा कथन है वो सत्य है, वो अपने को इसमें बताना है। आर्य समाज के संबंध में सत्य कथन बताना है कि कौन सा इसमें सत्य कथन है। तो देखो दोस्तों, आर्य समाज ने शुद्धि आंदोलन चलाया था, ठीक है, ये इसमें कथन है, ये सत्य है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है ए नंबर ऑप्शन, इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है तैंतीस नंबर प्रश्न है, प्रथम गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के प्रतिनिधि के रूप में किसने भाग लिया था? तो किसने भाग लिया था? इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों देखो महात्मा गांधी, एनी बेसेंट और सरोजिनी नायडू। तो ये गलत हो जाएगा दोस्तों, भीमराव अंबेडकर थे, इन्होंने भाग लिया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का जो ऑप्शन है, इनमें से कोई नहीं, इन्होंने किसी ने भी भाग नहीं लिया था। दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था महात्मा गांधी ने, ठीक है। चौंतीस नंबर है, असहयोग आंदोलन की सर्वप्रमुख उपलब्धि क्या रही? तो इसकी जो प्रमुख उपलब्धि है वो क्या रही? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है लोगों के मस्तिष्क से अंग्रेजों का भय निकल गया, ठीक है। सी नंबर का ऑप्शन इसमें सही उत्तर। नेक्स्ट है पैंतीस नंबर प्रश्न है, अकबर द्वारा चित्तौड़ भेजे गए मुगल सेनापतियों का सही क्रम है। तो सही क्रम क्या है? अकबर द्वारा चित्तौड़ पर भेजे गए जो मुगल सेनापति थे उनका अपने को इसका क्रम बताना है, ठीक है। तो देखो इसमें सबसे पहले गया था कुतुबुद्दीन खां, उसके बाद में मिर्जा खां, फिर उसके बाद में हाशिम खां और फिर भगवान दास, ठीक है। तो दोस्तों ये क्रम है, इसमें सही दे रखा है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? एक दो तीन चार। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो सही उत्तर हो जाएगा इसका। पैंतीस छत्तीस नंबर प्रश्न है, भारत में यूजीसी का गठन किसकी सिफारिश पर किया गया? तो दोस्तों किसकी सिफारिश पर किया गया? तो राधा कृष्णन मेनन आयोग, राधा कृष्णन आयोग 1948 की सिफारिश पर किया गया था यूजीसी का गठन भारत में। ए नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है सैंतीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखो choose the suitable preposition for the blank given, यानी कि खालिस्तान में अपने को प्रीपोजिशन भरना है कि इनमें से कौन सा सही सुटेबल होगा इसमें, ठीक है। तो देखो the children run the room, तो दोस्तों इसमें क्या आएगा? तो इसमें इनटू आएगा दोस्तों, ठीक है, यानी कि बाहर से अंदर गए हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है अड़तीस नंबर प्रश्न है, choose the correct form of indirect narration, indirect narration for the given sentence. तो सेंटेंस है the lady said to the man please lend me your pen.
तो दोस्तों इसका क्या हो जाएगा? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो वो है the lady requested the man to lend her this pen. ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। उनचालीस नंबर प्रश्न है, copper is useful metal, copper is a useful metal, तो इसमें क्या आएगा? तो इसमें आएगा दोस्तों copper is a useful metal, A आएगा इसमें, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। चालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखो which sentence given below correctly changes the active voice into the passive voice, someone has cut the telephone wire. Sentence है अपना someone has cut the telephone wires, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है the telephone wires have been cut. ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। इकतालीस नंबर प्रश्न है, हाल ही में जलवायु आपातकाल घोषित करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बना? तो कौन सा बना पहला देश? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है ब्रिटेन। ठीक है, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। बयालीस नंबर प्रश्न है, वह राज्य जहां बोधिसत्वा की 1700 वर्ष पुरानी मूर्ति की खोज की गई है, वह राज्य जहां बोधिसत्वा की 1700 वर्ष पुरानी मूर्ति की खोज की गई है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों तेलंगाना में। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है तियालीस नंबर प्रश्न है, इन्होंने हाल ही में वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है। तो दोस्तों किसने हाल ही में वायु परमा वायु पर वायुसेना के उप प्रमुख के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों किसने, तो वो है राकेश सिंह भदौरिया ने। ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है चौवालीस नंबर प्रश्न है, वह गैर ब्रिटिश खिलाड़ी जिसे हाल ही में मेरीलोबोन क्रिकेट क्रिकेट क्लब का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, वह गैर ब्रिटिश खिलाड़ी जिन्हें जिसे हाल ही में मेरी लिबोन जो क्रिकेट क्लब है उसका अध्यक्ष नियुक्त किया है, तो किसे नियुक्त किया है? तो वो किया है दोस्तों कुमार संगकारा को। ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। पैंतालीस नंबर प्रश्न है, वह देश जो 2018-19 का सबसे बड़ा तेल आपूर्ति वाला देश बना है, तो वो कौन सा है? वो है दोस्तों इसमें इराक। ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। छियालीस नंबर प्रश्न है, बीसीसीआई के लोकपाल डी के जैन ने कॉफी विदकरण विवाद को लेकर क्रिकेटर के एल राहुल और हार्दिक पांड्या पर कितने कितने रुपए का जुर्माना लगाया है? तो दोस्तों कितने कितने का रुपए जुर्माना लगाया है? तो ये लगाया है दोस्तों बीस बीस लाख का, बीस बीस लाख का जुर्माना लगाया है। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है सैंतालीस नंबर प्रश्न है, जिस भाषा के कवि के शिवा रेड्डी को प्रतिष्ठित सरस्वती सम्मान 2018 के लिए चुना गया है, तो वो कौन सी भाषा के कवि है?
के डी के शिवा रेड्डी को दोस्तों सरस्वती सम्मान 2018 मिला है, तो वो किस भाषा के हैं? तो वो हैं दोस्तों इसमें तेलुगु भाषा के। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है अड़तालीस नंबर प्रश्न है, हाल ही में लोकसभा चुनाव चुनाव में हाल ही में लोकसभा चुनाव में किस नेता पर धर्म के नाम पर वोट मांगने पर बहत्तर घंटे तक चुनाव प्रचार के लिए रोक लगा दी थी? तो दोस्तों किस पर रोक लगा दी थी? तो ये लगा दी थी योगी आदित्यनाथ पर, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। 49 नंबर प्रश्न है, वह भारत की मशहूर गायिका, वह भारत की मशहूर गायिका जिसे फरवरी में पुलवामा आतंकी हमले में शहीद हुए सीआरपीएफ के जवानों के परिजनों को एक करोड़ रुपए देने का 16 अप्रैल 2019 को घोषणा की ही घोषणा घोषणा की थी। तो दोस्तों एक करोड़ रुपए किसने दिए थे, वो अभिनेत्री का नाम क्या है? तो उसका नाम है दोस्तों लता मंगेशकर। सी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पचास नंबर प्रश्न है, वह भारतीय उद्योगपति जिसे हाल ही में टाइम पत्रिका द्वारा सौ प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मुकेश अंबानी, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है इक्यावन नंबर प्रश्न है, थार के मरुस्थल के कुल क्षेत्रफल में से कित राजस्थान में कितने प्रतिशत हिस्सा पाया जाता है? तो राजस्थान में कितना प्रतिशत हिस्सा पाया जाता है थार के मरुस्थल का? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अट्ठावन प्रतिशत, ठीक है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान के दो खंडित जिलों के नाम बताइए। तो दोस्तों एक तो है अजमेर और एक है चित्तौड़गढ़, ये दोनों के दोनों खंडित है, तो सी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है तिरपन नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सी लूणी बेसिन की पर्वत चोटी नहीं है? लूणी बेसिन की पर्वत चोटी है वो दोस्तों इनमें से कौन सी नहीं है वो अपने को इसमें बताना है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे डोरा पर्वत है, ठीक है, डोरा पर्वत है यहाँ पे, डोरा पर्वत, एसराना पर्वत, रोजा भाकर, मोराम जी। तो दोस्तों मोराम जी है ये दोस्तों लूणी बेसिन की पर्वत चोटी नहीं है। डी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। चौवन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार प्रस्तुत कीजिए। तो दोस्तों विचार करना है कि इनमें से कौन सा कथन है वो सही है, ठीक है। तो देखो राजस्थान में वर्षा दक्षिण और दक्षिण पूर्व से उत्तर व उत्तर पश्चिम में घटती जाती है, बिल्कुल सही है। मानसून की अरब सागरीय शाखा राजस्थान में वर्षा का प्रमुख स्रोत है, ये भी इसमें दोस्तों अरब सागरीय शाखा राजस्थान, राजस्थान का वर्षा का प्रमुख स्रोत है। तो दोस्तों ये है इसके अंदर कथन है ये बिल्कुल सही है, ठीक है। तीसरा कथन देखो इसमें, पश्चिमी राजस्थान केवल शीतकाल में वर्षा प्राप्त करता है, केवल शीतकाल में नहीं करता दोस्तों, ठीक है, ये इसमें तीसरा नंबर का गलत हो जाएगा। चौथा, इसमें राजस्थान का 50% भाग शुष्क एवं अर्धशुष्क जलवायु का है, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसमें एक, दो और चार ये सही हैं, एक, दो और चार यानी कि सी नंबर का जो ऑप्शन है वो सही उत्तर हो जाएगा। पचपन नंबर प्रश्न है, निम्न में से किसे जंगल की आग कहते हैं? तो दोस्तों जंगल की आग है वो किसको कहते हैं? तो पलाश को कहते हैं, ठीक है। तो इसका जो वानस्पतिक नाम दे रखा है यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है ब्यूटिया मोनोस्पेमा, ब्यूटिया मोनोस्पेमा। ये दोस्तों पलाश का जो नाम है वानस्पतिक नाम, ठीक है, सी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है छप्पन नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित धातुओं में से कौन सी धातु तांबे की तुलना में अधिक अभिक्रियाशील है? तो कौन सी धातु है वो तांबे की तुलना में अधिक अभिक्रियाशील है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों लोहा। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है सत्तावन नंबर प्रश्न है, प्रति इकाई क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? तो वो कहते हैं दोस्तों दबाव। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है अट्ठावन नंबर प्रश्न है, वर्षा जल की कौन सी पीएच परास अम्लीय वर्षा का सूचक मानी जाती है? वर्षा जल की कौन सी पीएच परास अम्लीय वर्षा का सूचक मानी जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों 5.4 से कम, ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, keep cool and carry on किसकी थीम है? किसकी थीम थी? ठीक है, keep cool and carry on किसकी थीम थी? तो ये थीम थी दोस्तों किसकी? तो विश्व ओजोन दिवस 2018 की थीम थी ये। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। साठ नंबर प्रश्न है, ऊर्जा के प्रत्येक हस्तांतरण पर एक स्तर से दूसरे स्तर तक लगातार ऊर्जा में, लगातार ऊर्जा में दोस्तों कमी होती है। डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। इकसठ नंबर प्रश्न है, अशुद्ध अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो दोस्तों अशुद्ध वाक्य का अपने को इसमें चयन करना है। तो देखो, चोर दुम दबाकर भाग गया, चोर दुम दबाकर भाग गया, ये दोस्तों अशुद्ध वाक्य है। बी नंबर का ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। बासठ नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विकल्प गलत है? तो दोस्तों कौन सा विकल्प है वो गलत है इसमें, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इसमें कौन सा? तो देखो इसमें वह चतुर निकला सकर्मक क्रिया, तो दोस्तों ये अकर्मक क्रिया है यहाँ पे, तो सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोर नाचता है अकर्मक क्रिया है, उसने आम खाया ये सकर्मक क्रिया है, वह कॉलेज से आकर सो गया ये पूर्वकालीन क्रिया है, लेकिन ये वह चतुर निकला ये गलत हो जाएगा इसमें, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चप्पल का विलोम क्या होगा? तो दोस्तों चप्पल का विलोम है वो क्या होगा? तो वो होगा दोस्तों गंभीर, ठीक है, तो ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, चौसठ नंबर प्रश्न है, मनोविकार शब्द में संधि विच्छेद होगा, तो संधि विच्छेद कौन सा होगा? तो वो होगा दोस्तों इसमें मनस प्लस विकार, विसर्ग संधि होगी इसमें, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। पैंसठ नंबर प्रश्न है, सारंग के अनेकार्थक शब्द समूह है, तो वो कौन से हैं? तो चंद्रमा, हाथी, भोरा और कोयल, ठीक है, डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है छियासठ नंबर प्रश्न है, इसमें देखो Q P O R X W Y Y L K J M, ठीक है, ये वी है दोस्तों, ठीक है, वी वाई है, वी वाई, एक्स डब्ल्यू वी और Y, Q P O R X W V Y, ठीक है, फिर समानुपात एल के जे एम, तो आगे क्या आएगा अपने को ये बताना है। तो देखो इसमें क्यू में एक माइनस हो रहा है तो पी आ रहा है, और पी में एक माइनस हो रहा है तो ओ आ रहा है, और दोस्तों ओ में अपन प्लस तीन करेंगे तो आर आ जाएगा, ठीक है। तो क्या कोड बन रहा है इसमें? तो माइनस वन माइनस वन और प्लस तीन, ये कोड बन रहा है। तो एल में माइनस एक करेंगे तो कितना हो जाएगा, क्या आ जाएगा? तो दोस्तों इसमें आ जाएगा के, और के में एक माइनस करेंगे तो जे आ जाएगा, और जे में तीन प्लस करेंगे तो एम आ जाएगा, ठीक है। उसी प्रकार दोस्तों अपने को इसमें ये भी देखना है, तो दो, देखो C B A D, C B A D ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। सड़सठ नंबर प्रश्न है, इसमें देखो दो चार तीन नौ पाँच सोलह आठ पच्चीस बारह, आगे क्या संख्या आएगी वो अपने को बताना है। तो देखो इसमें दो है, दो का स्क्वायर चार और तीन का स्क्वायर यहाँ पे नौ और पाँच का स्क्वायर, ठीक है, इतना तो हो गया दोस्तों, सॉरी दो का, दोबारा देखो दो का स्क्वायर कितना हो गया चार, ठीक है, और इधर कितने, दो में एक जोड़ा तीन आ गया, ठीक है, और ये तीन का स्क्वायर है, ये चार का स्क्वायर है, ये पाँच का स्क्वायर है, तो यहाँ पे छः का स्क्वायर आएगा दोस्तों छत्तीस, ठीक है। और देखो यहाँ पे दो प्लस एक तीन और तीन और दो पाँच, पाँच और दो, सॉरी पाँच और तीन आठ, ये प्लस होते जा रहे हैं, एक दो तीन चार ऐसे प्लस प्लस होते जा रहे हैं, ठीक है। तो इसका छत्तीस इसका राइट आंसर आ जाएगा ए नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है, एक पुरुष की ओर इशारा करते हुए प्रमिला ने कहा वह मेरे दादा के एकमात्र पुत्र का पुत्र है, तो वह पुरुष प्रमिला से किस प्रकार संबंधित है? तो दोस्तों वो क्या लगी उसकी, सीधा सा सिंपल है, वो उसकी दोस्तों क्या होगी, तो वो उसकी बहन होगी, क्या होगी, सॉरी भाई होगा उसका, ठीक है, वह पुरुष है वो प्रमिला का भाई होगा और प्रमिला उसकी बहन होगी, ठीक है। तो ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सिक्सटी नाइन नंबर प्रश्न है, मेरा भाई मुझसे पाँच सौ बासठ दिन बड़ा है, जबकि मेरी बहन मुझसे, मेरी बहन उससे पिचहत्तर सप्ताह बड़ी है। यदि मेरी बहन मंगलवार को पैदा हुई थी तो मेरा जन्म किस वार को हुआ? तो दोस्तों इसमें देखो बहन है वो मंगलवार को हुई थी। सबसे पहले तो अपन को पिचहत्तर से, पिचहत्तर को सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो 525 आ जाएगा, ठीक है। अब देखो 525 में से दोस्तों अपन ये घटा लेंगे कितने, पाँच सौ बासठ, ठीक है, और उसमें सात का भाग निकाल देंगे तो शेष बचेगा अपने पास दो, ठीक है, दो बचेगा। तो दोस्तों मंगलवार के दो दिन बाद इसमें क्या आएगा, गुरुवार, ठीक है, तो गुरुवार इसका राइट आंसर हो जाएगा, गुरुवार। डी नंबर का ऑप्शन है वो सही उत्तर। नेक्स्ट है सत्तर नंबर प्रश्न है, इसमें देखो निम्न बारंबारता बंटन का समांतर माध्य होगा। तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पे संख्या लिख देता हूँ कि कौन सी संख्या इसमें है, ठीक है। तो यहाँ पे x और यहाँ पे y, ठीक है। तो देखो इसमें आएगा दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारह, ठीक है। अब नीचे आएगा इसमें एक, पाँच, चार, सात और तीन, ठीक है। ये संख्या है, तो इसका समांतर माध्य है वो अपने को ज्ञात करना है कि इसका समांतर माध्य है वो क्या होगा। तो देखो अपन को इसमें एफ एक्स निकालना पड़ेगा, ठीक है, यानी कि दो को एक से मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच को पाँच से करेंगे, सात को चार से करेंगे, नौ को सात से करेंगे और ग्यारह को तीन से करेंगे। इनको जोड़ेंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, एक सौ इक्यावन, ठीक है। और यहाँ पे जो एफ दे रखा है एक पाँच, इनको जोड़ेंगे एक पाँच चार सात, इनको जोड़ेंगे तीन, इनको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा बीस। तो एक सौ इक्यावन में अपन बीस का भाग देंगे तो दोस्तों कितना आ जाएगा, सात पॉइंट पचपन, ठीक है। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। इकहत्तर नंबर प्रश्न है, इसमें देखो मैं आपको ये, ये प्रश्न भी लिख देता हूँ। तो देखो पाँच पॉइंट छिहत्तर, पाँच पॉइंट छिहत्तर के ऊपर दोस्तों बार है तथा दो पॉइंट तीन, तीन के ऊपर बार है का अंतर है। तो दोस्तों इसका जो अंतर है वो क्या है, तो इसका अंतर है वो दोस्तों अपने को निकालना है। तो इसका अंतर कैसे निकालेंगे, तो दोस्तों इसको साधारण भिन्न में बदलेंगे सबसे पहले तो, तो क्या हो जाएगा, साधारण भिन्न इसका पाँच प्लस छिहत्तर बटा निन्यानवे और इसका हो जाएगा दोस्तों दो माइनस तीन बटा नौ, ठीक है, दो माइनस तीन बटा दो, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है तीन पॉइंट तियालीस के ऊपर बार लगा होगा दोस्तों, तो डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखो 203 इंटू दो सौ तीन माइनस एक सौ सत्तानवे इंटू एक सौ सत्तानवे, ठीक है। तो दोस्तों ये कितने का, अब इसको सोल्व करेंगे तो देखो 203 का स्क्वायर माइनस सत्तानवे का स्क्वायर, तो इसमें सूत्र लगाएंगे A square minus B square, तो दोस्तों क्या बनेगा, ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी कि 203 प्लस एक सौ सत्तानवे, एक बार तो ये कर लेंगे अपन तो कितना हो जाएगा इसका 400, और एक बार कर लेंगे अपन 203 माइनस सत्तानवे तो एक सौ सत्तानवे, तो कितना बचेगा, तो दोस्तों छः, और 400 को अपन छः से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आ जाएगा 2400। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखो, उन 10 वर्गों जिनकी भुजाओं भुजाओं की लंबाई क्रमशः 20 सेमी, 21 सेमी और उनतीस सेमी है तो क्षेत्रफलों का योग होगा। तो इसका सूत्र है लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर प्लस ऊंचाई का स्क्वायर, ये सब रूट के अंदर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे अपन संख्या रख देंगे 20, 21 और उनतीस, ये संख्या रख देंगे तो अपना राइट आंसर आ जाएगा इसमें, वो है अठारह पॉइंट, सॉरी इसका राइट आंसर आ जाएगा वो है दोस्तों इसमें, सॉरी इसमें देखो ये सूत्र नहीं लगेगा इसमें, उन 10 वर्गों जिनकी भुजाओं की लंबाई क्रमशः 20 सेमी, 21 सेमी और उनतीस सेमी है, ठीक है। इसमें सूत्र ये लगेगा दोस्तों, वन एन माइनस वन और two N my two N plus one, ये सूत्र लगेगा बटे सिक्स, ठीक है। तो इसमें उनतीस इंटू तीस इंटू उनसठ बटे बटे छः, ये ऐसे होगा दोस्तों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है छः हज़ार पिचासी सेमी, ठीक है। नेक्स्ट है, एक कमरे की लंबाई 15 मीटर तथा चौड़ाई 8 मीटर है तथा ऊंचाई 6 मीटर है, तो उसमें रखे जा सकने वाले बांस की अधिकतम लंबाई है वो क्या होगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अठारह पॉइंट जीरो दो मीटर, ठीक है। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इस प्रश्न को छोड़ दो दोस्तों। तो ये हो गया आज का अपना ए वन सिक्सटी नाइन नंबर का मॉडल पेपर। कल जो मॉडल पेपर आएगा उसमें दोस्तों पूरा का पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन होगा, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपने अभी भी Aaradhya RAS Academy के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।